आज की वीडियो स्पेशली ऐसे लोगों के लिए है जो कि मेडिकल प्रैक्टिशनर हैं, मेडिकल स्टूडेंट है या फिर मेडिसिन की प्रैक्टिस कर रहे हैं। देखिए, मेडिसिन की नॉलेज के लिए हमें काफ़ी बड़ी बड़ी बुक पढ़नी पड़ती है और जिनमें से हम काफ़ी सारी मेडिसिन भूल जाते हैं या फिर उनकी डोज भूल जाते हैं। लेकिन हम आपको आज एक ऐसी बुक बताने वाले हैं जिससे आप कभी भी मेडिसिन या फिर उसकी डोज को नहीं भूलेंगे, क्योंकि इस बुक में हर चीज़ को एक सिस्टमेटिक वे में दिया हुआ है। इस बुक का नाम है चिकित्सा गाइड। ये स्पेशली मेडिकल प्रैक्टिशनर के लिए बनाई गई है। इसके राइटर हैं कैलाश बंजारा। तो ये बुक आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है। हम आपको इसका कंटेंट दिखा देते हैं। सबसे पहले हम इस बुक का कंटेंट देख लेते हैं। तो इसमें सिस्टम वाइज सभी बीमारियों को दिया हुआ है, जैसे कि पहले यहाँ पर डाइजेस्टिव सिस्टम की डिसीज यानी कि हमारे पाचन तंत्र से संबंधित रोग। तो पहली बीमारी है यहाँ पर एनोरेक्सिया यानी कि भूख ना लगना। इसके बाद है यहाँ पर नोजिया एंड वोमिटिंग। तो यहाँ पर हम एक टॉपिक देख लेते हैं। तो इसका पहला टॉपिक है एनोरेक्सिया, इसके बारे में हम यहाँ पर देख लेते हैं। तो इस तरह से यहाँ पर इसमें सभी सिस्टम के जो रोग हैं वो दिए हुए हैं। तो इस बुक की पहली डिसीज़ है एनोरेक्सिया यानी कि भूख ना लगना। सबसे पहले यहाँ पे इसके कॉजेज दिए हैं यानी कि इसके साइकोलॉजिकल कारण दिए हुए हैं, जैसे कि टेंशन, डिप्रेशन, इस तरह से यहाँ पे इसके कॉजेज दिए हैं। इसके बाद यहाँ पर इसके साइन एंड सिम्टम्स दिए हुए हैं और यहाँ पे इसका ट्रीटमेंट दिया है। तो ट्रीटमेंट में यहाँ पे इसकी मेडिसिन और इसकी सही डोज दी हुई है, यानी कि आपको ये डोज कैसे लेनी होती है। और यहाँ पे इसके सिरप्स भी दिए हुए हैं। इसी तरह से यहाँ पर है नोजिया एंड वोमिटिंग, यहाँ पे इसके definition, then causes and last में यहाँ पर इसके साइन एंड सिम्टम्स और इसके बाद में यहाँ पे इसका ट्रीटमेंट दिया हुआ है। यहाँ पे इसका ट्रीटमेंट दिया हुआ है। बीमारियों के एलोपैथिक ट्रीटमेंट के बाद में यहाँ पर सभी बीमारियों के आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट भी दिए हुए हैं। तो इस तरह से आपको इसमें सभी ट्रीटमेंट मिल जाएंगे। तो ये बुक मेडिकल प्रैक्टिशनर के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो आप इसे परचेस कर सकते हैं। इस बुक का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहां से आप इसे परचेस कर सकते हैं। इससे आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है। Thank you very much.